आज हम बात करेंगे जोडो के दर्ड के बारे में एक सर्टे ने उसके बात हमारे जोडो में दर्ड होना सुरू हो जाता है मैं आपको बतादू जोड़ो का दर्ट एक ऐसा दर्ट है जो साज़ कभि ठीक होता हो एक सरटेनेस के बार यानि कि 50 साल के बाद हम सभी को जोड़ो का दर्ट होता ही होता है और मैं यह जरूर कहना चाऊँगा कि यह दर्ट ऐसा कोई नहीं है जिसको नहीं हो हम सभी को एक ना एक बार ये दल्ट जरूर होगा और सभी को उन्हें जो जो धर्टी पर पैदा हुआ है उसको जोड़गा दल्ट जरूर होगा मैं ऐसा क्यों कह रहा हूँ इसके सच्चाई हमारे जीवन के सुरुवात में ही छिपी हुई है जब हम भूणा वस्ता में होते हैं तो हमारी बॉड़ी में जो अस्थी मंजर होता है जो इसकेलेटल होता है वो एक बोन का ना हुके कार्टिलेज का बना होता है पूरा जो हमारा स्थिमन जार होता है वो कार्टिलेज का बना होता है और जैसे जैसे हम विक्षित होते हैं तो ये कार्टिलेज धीरे धीरे बोन में बदलना सुरू होता है बोन में बदलना सुरू होता है तो इसकी जुरत सिर्फ वहीं रह जाती है कार्टिलेज की जैसे कि हमारे जॉइंट्स हो गए जॉइंट्स में ही कार्टिलेज रह जाता है बाकि हर जगा पर बोन बन जाती है कार्टिलेज मुख्य रूप से कॉलेजन, प्रोटीन और वाटर का बना होता है इसकी कई सारी लेयर होती है इसकी वेसे काफी ज़्यादा मजबूत होता है जैसे कि मैंने कहा हमारा अस्थी मंजर पहले कार्टिलेज का बना होता है धिरे धिरे वही कार्टिलेज अब बूम में बदलना सुरू होता है और हमें कार्टिलेज की जूरत सिर्फ हमारे जोडों पर ही पड़ती है क्योंकि हम यहीं से अपना मूवमेंट करते हैं लेकिन एक काफी समय बाद यानि की काफी साल गुजलने के बाद जब और भी जादा विक्षित होते हैं तो यहीं कार्टिलेज दुबारा से वही प्रोसेस सुरू कर देती है यानि की अब यहीं कार्टिलेज फिर से बोन में बडलनी सुरू हो जाती है और हमारे जोइंट अटकने सुरू हो जाते हैं हमें मूवमेंट करने में बहुती परसानी होती है येई कारण है कि हमें joint pain उते है और ये कभी भी ठीक नहीं होते है इसके लिए हम तरीë-तरीकी medicine लेते हैं, ताकि हम pain को reduce कर सकें लेकिन मैं फिर भी ईतना कहना चाहूंगा कि ये कभी भी ठीक नहीं होते है knee replacement करना पड़ जाता है, काफी कुछ करना पड़ जाता है लेकिन फिर भी मैं कहूंगा जो चीज प्राक्रिटिक है बोन का बनना वो तो सभी को होगा ही होगा इस वीडियो को लाइक करें सब्सक्राइब करें और साथी साथ इस वीडियो को सेर जरूर करें